प्रबुप्रसाद चानल में सभी भाई भेनों का स्वागत है आज लोकी का परोठा बनाएंगे लोकी का परोठा बनाने के लिए जो सामकरी चाहिए लोकी को चिलका निकालके कसके एक कप लिया है ग्योंका आटा एक कप लिया है सोंफ आदा स्पून तिल आदा स्पून कस्तुरी मेती एक स्पून नारियल चार स्पून स्वादनुसार नमक कड़ी पत्ता दो स्पून ओएल, चार हरी मिर्ची, हरी धनिया चार स्पून, अभी एक बॉल में सारे इंग्रीडियन्स को डाल रही हूँ, इसको हाथ से पहले मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालके आटा गुंद लेंगे, देखिए ऐसा, थोड़ा सा ओएल डालके इसको सेट करेंगे, रेस्ट में रखने की जरुवत नहीं, ये फोरण बना सकते हैं, देखिए, इसका लोई बना रही हूँ, अभी एक लोई लेके, ऐसा बेल के, थोड़ा सा ओएल लगा के, ट्रायांगल के शेप में फोल्ड कर लेंगे, इसको थोड़ा आटा लगा के, फिर से बेल लेंगे, जैसे रोटी बेलते हैं न, ऐसे ही, देखिए, ऐसा, मैं तवा गरम करने रख दिया है, इसको दई के साथ, अचार के साथ, टामाटर चेटनी के साथ, सर्व कर सकते हैं, तवा गरम हो गया है, अभी इसको तवे पर डाल रही हूँ, दोनो तरफ तेल लगा कर सेख लेंगे, देखिए ऐसा, कितना अच्छा डॉट डॉट डॉट्स आया है, लोकी का परोटा रेडी हो रहा है, मैं दूसरा भी दिखाती हूँ, देखिए ऐसा एक लोई लेके, इसको बेलके, अंदर थोड़ा तेल लगा के, ट्रायांगल शेप में फोल्ड करके, फिर से इसको बेलके, तवे पर डालके सेख लेंगे, जो भी लोई बच्चा है, उसको भी ऐसे ही सेख लेंगे, देखिए लोकी का परोठा रेडी हो गया है, अभी इसको सर्विंग बॉल में निकाल रही हूँ, लोकी का परोठा रेडी,